हाँ, चलो नाखून काट ही लेता हूँ मैं। हम्म, नाखून, अरे दोस्तों आप, दोस्तों नमस्कार, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों कहीं आप भी रात को नाखून तो नहीं काटते? अगर काटते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो आप ज़रूर देखें और जानिए कि रात को नाखून काटना क्यों मना किया जाता है। दोस्तों आज की वीडियो आप आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम ऐसी चीज़ आपको बताएंगे जिसे शायद आपने अब तक बस सुना ही होगा, लेकिन इनके कारणों के बारे में शायद आपको बिल्कुल ना मालूम हो। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे कहना चाहता हूं कि अगर आपने अब तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे नीचे जाके लाल बटन को दबाकर अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम आपके लिए लाते हैं ज़बरदस्त Tips जिससे आप घर पर ही अपनी औषधि बना सकते हैं और एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। तो दोस्तों बिना वक्त गवाए हम डायरेक्ट आते हैं नुस्खे की तरफ। दोस्तों रात में क्यों नहीं काटने चाहिए आपको नाखून, कभी आपने सोचा है? दोस्तों ये परंपरा पुराने ज़माने से चली आ रही है। पुराने ज़माने में बिजली नहीं होती थी और ना नेल कटर होते थे, जैसे मैं दिखा रहा हूँ आपको, ऐसे नेल कटर तो भूल ही जाइए। इस कारण पहले लोग ब्लेड, कैंची या चाकू से नाखून काटते थे। ऐसे में बिजली नहीं रहने के कारण इन चीज़ों से चोट लगने का डर रात को बहुत ज़्यादा बढ़ जाता था और रात को नाखून नहीं काटने को कहा जाता था। इसके अलावा ये भी माना जाता है कि रात में नाखून काटने से लक्ष्मी जी रूठ जाती हैं, जिससे धन की हानि होती है। ये भी एक बहुत ज़्यादा प्रचलित कहावत है और मान्यता है। दूसरा, गुरुवार को नहीं करते शेविंग। दोस्तों आपने ये भी सुना होगा कि गुरुवार को शेविंग क्यों नहीं करते, है ना। दोस्तों गुरुवार को अमूमन लोग शेविंग नहीं करते, यहाँ तक कि गुरुवार को बाल भी नहीं काटे जाते। गुरुवार को बाल ना काटने की परंपरा इतनी अटूट और पुरानी है कि इस दिन पार्लर तक बंद रहते हैं। <laughs> दरअसल गुरुवार को बृहस्पति यानी देवताओं के गुरु का दिन माना जाता है, जो भाग्य का कारक होते हैं। ऐसे में मान्यता ये है कि जो लोग इस दिन शेविंग करते हैं या बाल काटते हैं उनका भाग्य खराब हो जाता है। दोस्तों ये थी मान्यता गुरुवार को शेविंग ना करने की।
अब मैं बात करता हूँ आपसे कि कुछ लोग जो बोलते हैं शाम को तुलसी को नहीं छूते, है ना। अब इसका कारण क्या है दोस्तों? हिंदू परंपरा के अनुसार अगर आप शाम को तुलसी के पास दीपक जलाने की तो मान्यता है, लेकिन उसे अगर छूने की आप कोशिश करते हैं तो उस पर जल चढ़ाने की मान्यता नहीं है। ऐसा क्यों दोस्तों? रोज शाम को तुलसी के पास दीपक जलाने से घर में लक्ष्मी जी की कृपा होती है। वहीं शाम को तुलसी के पेड़ को छूने से लक्ष्मी रूठ जाती है, क्योंकि शाम के समय तुलसी सोती है और आपके छूने से वो जाग जाती है। खैर, ये मान्यता तो हर पेड़ पौधों पर लागू भी होती है, है कि नहीं? चौथा दोस्तों, जो लोग शाम को झाड़ू भी नहीं लगाना चाहते, ऐसा भी बोलते हैं ना दोस्तों, शाम को झाड़ू भी नहीं लगाना चाहिए, ऐसे लोग बहुत लोगों के आपने ज़बानी सुना होगा। इसके पीछे मान्यता भी बहुत पुरानी चली आ रही है। पहले बिजली नहीं रहती थी तो माना जाता था कि रात को झाड़ू लगाने से घर में गिरे पैसे बाहर जा सकते हैं। जी हाँ, यही था इसका असली कारण। इसलिए शाम को और रात को झाड़ू लगाना मना किया गया था। वैसे भी शाम को पूजा करने का समय होता है और इसलिए भी शाम को झाड़ू लगाने की मनाही होती है। अगर झाड़ू लगाना ज़रूरी है तो शाम से पहले ही घर साफ कर लें। पांचवा दोस्तों, शाम को सोने से होते हैं मोटे। ये तो आपने ज़रूर सुना ही सुना होगा कि बेटा शाम को मत सो, बेटा ही मत सो, वरना मोटा हो जाएगा, है कि नहीं दोस्तों? शाम को सोना स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो उस दृष्टि से भी और पैसे की दृष्टि से भी अच्छा नहीं माना जाता। जो लोग नियमित रूप से शाम को सोते हैं, यानी बेवक्त सोते हैं, करीब पाँच छः के करीब की बात कर रहा हूँ मैं, पाँच छः सात, वे मोटापे और दरिद्रता के शिकार होते हैं। शाम को सोने से आलस बढ़ता है और आप शा-, अपनी शारीरिक तौर पर कम एक्टिव रहते हैं, जिससे मोटापा और अन्य बीमारी का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है उन शख्स को। दोस्तों, अगर आपके नज़दीक कोई भी आपको शाम को इस तरह सोता पाया गया तो उस पर कृपया उसी वक्त एक गिलास पानी का लाएं और उसके मुंह पर डालें, ताकि वो जाग जाए और अपनी नींद से जाग कर ना केवल वो अपनी हेल्थ पर ध्यान दे पाएंगे, बल्कि गरीबी और आलस और दरिद्रता जैसी खतरनाक जो संकेत हैं, संकेत हैं, इनसे बच पाएंगे।
दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। आज की वीडियो आप ज़रूर अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि जो दोस्तों मैंने जो आज आपको बातें बताई हैं आम तौर पर ये बहुत कम लोगों को पता होता है और जिसके ना जानने के कारण उनको कई बार मुश्किलों का सामना भी करना पड़ता है। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी, आप इसे कमेंट के माध्यम से हमें अपना फीडबैक ज़रूर दें और ताकि हमें भी पता लग सके कि आपको अब हमारी वीडियो कैसी लग रही है और अगर हमें कुछ इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है तो हम उसे ज़रूर करेंगे। तो दोस्तों अपनी कोई समस्या है वो भी हमें आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर दें। तो दोस्तों हम जल्द मिलते हैं अपनी अगली वीडियो के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.